दोस्तों, आप सबको द लेजेंड नौमान खान तो याद होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये बंदा इंटरनेट से अचानक कहां गायब हो गया था और आजकल कहां है? और क्या आपको पता है कि ये ढाइयां मारकर रोने वाला टिकटॉकर अब क्या करता है? प्लस क्या आप जानते हैं कि इंडिया का ये स्माइलिंग सुपरस्टार आजकल किस हाल में है? वेल, आज के इस वीडियो में मैं आपको इंटरनेट पर वायरल होकर अचानक गायब होने वाले फेमस लोगों के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। सागर गोस्वामी। दोस्तों, अगर आप टिकटॉक को शुरू से ही देखते आ रहे हैं तो आप इस बंदे को जानते होंगे। फरवरी 2019 में सागर नाम के इस टिकटॉकर ने अपने अकाउंट पर एक इमोशनल वीडियो अपलोड की थी, जिसमें ये सर हिला हिलाकर रोते हुए डांस कर रहा था। सागर की ये वीडियो इतनी अनोखी थी कि ये इंडियन टिकटॉक में ट्रेंड करने लगी और ये एक ही दिन में फेमस हो गया था। इवन इंडिया और पाकिस्तान के बड़े बड़े टिकटॉकर्स ने इसकी वीडियो के साथ ड्यूट भी किया था, जिससे ये और ज्यादा वायरल हो गया था। इसके बाद तो सागर दुखी वीडियोज ही बनाता था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब इंडियन गवर्नमेंट ने टिकटॉक को बैन किया था तो सागर का फेम भी गायब हो गया था। पर क्या आपको पता है कि ये लड़का अब कहां है और क्या करता है? वेल, आपको जानकर हैरानगी होगी कि टिकटॉक की बैन होते ही सागर ने अपना पूरा फोकस इंस्टाग्राम पर कर दिया था और वहां वीडियो बनाना स्टार्ट कर दी थी। सागर अब काफी ग्रो अप हो चुका है और इसके इंस्टाग्राम पर नौ लाख इकतीस हजार से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। बहरहाल जो भी हो, इसकी शक्ल इतनी चेंज हो चुकी है कि इसे देखकर पहचानना भी मुश्किल है कि ये वही लड़का है जो कि मुंह को हिला हिलाकर दुखी वीडियोस बनाया करता था। मिस्टर सावन द गरीब बॉय। दोस्तों, कुछ साल पहले मैं सोशल मीडिया पर मोटिवेशनल वीडियो सर्च कर रहा था तो मुझे सजेशन में ये बंदा नजर आया। जब मैंने इसकी वीडियो को ओपन किया और इसकी मोटिवेशनल स्पीच सुनी तो मुझे अपने सारे गम भूल गए और मेरा दिल किया कि अपनी पूरी प्रॉपर्टी इस बंदे के नाम कर दूं।
मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ, मेरे मम्मी पापा मुझे गरीब जन्म दिए। भैया आप सुन रहे हैं तो प्लीज एक ट्वीट कर दो ना भैया, एक ट्वीट भैया प्लीज भैया प्लीज। ए साहब कुछ खाने को दो ना साहब। तुम हार के बैठे हो, तुम हार के बैठे हो।
असल में इसका नाम सावन महाली है और ये एक टिकटॉकर था। ये बंदा पूरी दुनिया को चीख चीख कर बताता था कि मैं एक गरीब आदमी हूँ। इसके अलावा ये मोटिवेशनल गुरु टिकटॉक की गरीब आवाम को स्पीचेस भी देता था। इस बेचारे की गुर्बत, भूख और फकीरी को देखकर लोगों ने इसे फॉलो करना शुरू कर दिया था, लेकिन इसकी किस्मत इतनी खराब थी कि अभी इसके फॉलोअर्स बढ़ने स्टार्ट ही हुए थे कि टिकटॉक बैन हो गया। पर सावन द गरीब बॉय रुका नहीं, बल्कि इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर चैनल बना लिया। अब सावन भाई गुर्बत से मिडिल क्लास लाइफ में आ चुके हैं। ये डेली व्लॉगिंग करता है और भाई ने एक नई कार भी ले ली है।
बस अब इसका चेहरा थोड़ा मोटा हो चुका है और इसने रोना धोना भी बंद कर दिया है। बाकी स्वैग और कॉन्फिडेंस अभी भी वैसे का वैसा ही है। रॉकी सुपरस्टार। दोस्तों ये अक्टूबर 2018 का एक दिन था जब इंडिया की गरीब कम्युनिटी के सुपरस्टार रॉकी ने अपनी स्माइल से बीगो और टिकटॉक पर आग लगाना स्टार्ट कर दी।
यार कल मुझे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और जब मैंने इंस्पेक्टर से पूछा कि मुझे क्यों गिरफ्तार किए हो तो मुझे ही बोलने लगे कि भाई तूने हर लड़की का दिल चुराया है इसीलिए। यार बताओ इसमें मेरी क्या गलती है? यार आज एक लड़की को पलट के देख लिया, खुशी के मारे जान दे दी पगली। अब तो डर लग रहा है कहीं घर पे पुलिस ना आ जाए। मैं सिंगल था, सिंगल हूँ और सिंगल ही रहूंगा। है किसी लड़की में इतना हिम्मत तो मुझे पटा के दिखा दे।
लिटरली ये बंदा अपने आप को इतना हैंडसम समझता था कि हर दूसरी वीडियो में अपनी ही तारीफें करना शुरू कर देता था। इवन इसकी हरकतों को देखते हुए इंडिया के नंबर वन यूट्यूबर कैरी मिनाटी ने भी इसे रोस्ट किया था, जिससे रॉकी गरीबों का सुपरस्टार बन गया था। मजे की बात यह है कि रॉकी हर वीडियो के एंड पर ऐसे स्माइल पास करता था कि अपने दोनों जबड़े एक साइड पर ले जाता था और ये किलर स्माइल पास करने के बाद इसे ऐसा लगता था जैसे हुसन की देवी कशमाला तारक है। एनीवेज पोलियो के मरीज को काफी फेम भी मिला, लेकिन जैसे ही इंडिया ने चाइनीज ऐप्स को बैन किया तो रॉकी की सारी सुपरस्टारी खत्म हो गई और ये सोशल मीडिया से गायब हो गया। इस बेचारे ने इंस्टाग्राम पर अकाउंट भी बनाया और वहां भी वीडियोस बनाने की कोशिश की, पर बुरी तरह फेल हो गया। वैसे कई साल गुजरने के बाद रॉकी का मुंह काफी मोटा हो गया है और अब वो कातल स्माइल भी नहीं रही, लेकिन बहरहाल एक दफा तो इस बंदे ने इंटरनेट को हिला कर रख दिया था। उदय राजवार। दोस्तों शायद आप दुनिया की हर चीज भूल जाएंगे, लेकिन इस बंदे को भूल पाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है, क्योंकि भाई ये बंदा टिकटॉक पर ऐसे ढाइयां मारकर रोता था कि इसे चुप करवाने के लिए मुर्दे तक जाग जाते थे। इस दुखी टिकटॉक स्टार का नाम उदय है। एक दफा रोते हुए इस भाई की वीडियो क्या वायरल हुई, इसके बाद तो इसने चुप ही नहीं किया। ये बंदा हर वीडियो में इतना डेडा रोता है कि आंसू सीधा फेफड़ों से निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। ऊपर से माशाल्लाह भाई का मुंह भी काफी खुला हुआ था, तो जब मुंह खोल के रोते थे तो आठ दस दुख तो मुंह के अंदर ही चले जाते थे। Anyway despite all these facts Uday चंद ही महीनों में टिकटॉक स्टार बन गया था, लेकिन आखिर कोई ये मातम कितनी देर तक बर्दाश्त कर सकता था। उदय की बकरी तो टिकटॉक बैन होने से पहले ही बैठ गई थी, क्योंकि इस बंदे ने चीख धाड़ा मचाने के अलावा कुछ नहीं किया। वैसे आपको बताता चलूं कि उदय आज भी अपने इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर इसी तरह रो पिट कर वीडियो बनाता है, पर लोग अब इस हमाकत से इतने तंग आ चुके हैं कि इसे कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता। लेकिन इसकी हरकतें देखकर तो ऐसा लगता है जैसे इस बंदे ने सारी जिंदगी मातम ही करते रहना है।
The legend Noman Khan. दोस्तों, ये उस दौर की बात है जब पाकिस्तानी सोशल मीडिया यूजर्स को सिर्फ दो जेंडर्स का ही पता था, एक मर्द और दूसरी औरतें। लेकिन फिर फेसबुक, यूट्यूब, टिकटॉक, बीगो और इस तरह की ऐप्स पर लेजेंड नौमान खान पैदा हो गया। इस बंदे नुमा बंदी ने सबको बताया कि दुनिया में एक और मखलूक भी मौजूद है। 2017 और 18 में तो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर हर तरफ यही कैंसर नजर आता था। इवन डकी भाई और कैरी मिनाटी ने भी इसे रोस्ट किया था, लेकिन इसके अंदर ऐसी आग भरी थी कि खत्म होने का नाम ही नहीं लेती थी। इसका बस चलता तो आधे पाकिस्तान के लड़कों को हिजड़ा बना देता। आपको जानकर हैरानगी होगी कि ये लौंडा बच्चों को कहता था कि अपने वालदैन पर ही केस कर दो। खैर, बहुत ज्यादा हेट मिलने और क्रिटिसाइज होने के बाद काफी अरसे तक ये सोशल मीडिया से गायब हो गया था। लेकिन कुर्बान जाएं पाकिस्तान की गवर्नमेंट के, जिन्होंने ट्रांसजेंडर लॉ पास किया, जिसके बाद द लेजेंड नौमान खान ने फाइनली ऑपरेशन करवाया और लड़के से लड़की में कन्वर्ट हो गया। 2022 में ये ऑफिशियली नौमान खान से नायरा खान में कन्वर्ट हो चुका था। अब इससे बड़ी हमाकत और भला क्या हो सकती है। रिज स्टार। दोस्तों, जब बॉलीवुड की ब्लॉकबस्टर मूवी जोकर रिलीज हुई थी तो इंडिया के कोने कोने से जोकर निकलना स्टार्ट हो गए थे, लेकिन इनमें रिज स्टार का नाम टॉप ऑफ द लिस्ट था। ये बंदा ऐसे जोकर फेसेस बनाता था कि देखने वाला हैरान हो जाता था। इसका असल नाम रिजवान खान है। जब इस इंडियन जोकर को फेम मिलना स्टार्ट हुआ था तो बहुत से यूट्यूबर्स ने इसे रोस्ट भी किया था, लेकिन इसकी फेम में और ज्यादा इजाफा होता गया। टिकटॉक पर तो ये सिर्फ जोकर की ही वीडियोस बनाता था, लेकिन टिकटॉक के बैन होने के बाद रिस्टार ने व्लॉगिंग करना स्टार्ट कर दी थी, पर व्लॉगिंग में ये ज्यादा देर नहीं चल सका। इसके फॉलोअर्स तो काफी ज्यादा थे, लेकिन व्यूज बहुत कम आते थे। पर इंस्टाग्राम पर इसकी फैन फॉलोइंग काफी ज्यादा थी और ये ज्यादातर इंस्टाग्राम पर ही एक्टिव रहता था। आपको बताता चलूं कि जोकर फेस से वायरल होने वाला ये लड़का अब इस लाइफ को बिल्कुल छोड़ चुका है। वैसे तो रिजवान शुरू से ही एक मुसलमान था, लेकिन अब इसने अपनी लाइफ बदलकर सब बेतुके काम छोड़ दिए हैं। रिजवान ने अपनी लाइफ को ऐसे जबरदस्त तरीके से ट्रांसफॉर्म किया है कि इस्लामिक ड्रेस में ये और भी ज्यादा अट्रैक्टिव और अच्छा लगता है। ये सच में कमाल है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी Haider Tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।